नमस्कार दोस्तों मैं संदीब स्वागत करता हूँ आपका करियर प्लानेट की ओनलाइन ट्लासेज में दोस्तों हमारा नया फानेंचल एर आज से स्टार्ट हो गया है इस नए वित्ती वर्ष में आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है दोस्तों जैसा कि आपको पता है अभी देश और दुनिया में लोकडाउन का समय चल रहा है और इस कठीन समय में हमारे बिजनेस पर भी प्रभाव पढ़ने वाला है इसी को लेकर Tally Solutions ने Tally Software का Free License उसके यूजर्स को प्रोवाइड किया है जी हाँ दोस्तों आप Tally Software को अब Free में एक्टिवेट कर पाएंगे Free में उसका लाइसेंस Tally Company हमें प्रोवाइड कर रही है दोस्तों ये Free License केवल अगले 30 दिनों के लिए ही आप यूजर्स कर पाएंगे अगले 30 दिन तक आपका Tally Software एक्टिवेट रहेगा आपका Software लाइसेंस वर्जन में कनवर्ट हो जाएगा यानि जिस देट से आप एक्टिवेट करेंगे उसके next 30 देश तक आप उसका as a license software यूज कर पाएंगे जो लोग students हैं उनके लिए तो बहुत ही अच्छी एक सुविधा Tally ने हमें दी है अभी तक आप educational version यूज कर रहे थे तो आप जल्दी से अपने software को license version में convert कर लीजिए और इन 30 days में आप license version के सारे features को use करके उस पर practice कर सकते हैं इसी तरह से जिनके पास पहले से license version है और हो सकता है कि उनका license expire हो रहा हो तो वो भी अपनी books को इस नए financial year में complete करने के लिए अपने software को एक महिने के लिए activate कर सकते हैं अभी आप देख रहे होंगे हमारा जो software है उसका expiry date 30 April 2020 है अभी मैं दूसरे system पर आपको किस तरह से tally software download करना है और किस तरह से उसे एक महिने के लिए activate करना है इसकी पूरी जानकरी मैं भी आपको देने वाला हूँ इस पूरे process में आप ध्यान रखिएगा यदि आपने पहले अपनी company में काम कर रखा है तो आप उसका wake up जरूर ले लिजिएगा आईए पूरे process को समझने का प्रयास करते हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरा आपसे निवधन है कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी कर लिजिए आईए शुरुवात करते हैं दोस्तों अभी हमारा टैली एजुकेशन मोड में काम कर रहा है आप देख रहें नीचे एजुकेशन मोड और रिले 6.6 लेटेस्ट है इस फ्री वाले मोड को एजुकेशन मोड को हम लाइसेंस मोड में कनवर्ट करना चाहते हैं उसके लिए tallysolutions.com slash tally30dayspec इस वाइबसाइट को उपन कर दीजे ये टैली कंपनी की वाइबसाइट है और इस वेब पेज पर आपको सारी इंफर्मेशन मिल जाएगी इस वेब पेज का लिंक मैंने इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है आप डिरेक्ली वहाँ से भी इसे access कर पाएंगे दोस्तों यहाँ पर आपको सारी जानकरी दी गई है कि टैली के license version में आपको क्या क्या facilities मिलेंगी और इस license version को use करने के लिए आपको अपनी सारी information यहाँ पर fill out करनी है मैं जल्दी से सारी information यहाँ fill out कर देता हूँ अपना नाम, phone number, email id, pin code औ अपना सई email address डालना है जैसे आप pin code डालेंगे तो pin code के according ही partners की list आपको display होगी दोस्तों partners का यहाँ पर मिलिंग है कि टैली ने जितने भी authorized dealer मना रखे हैं उनकी list हमें यहाँ पर मिलती है उनमें से एक को आपको यहाँ पर select करना होगा अब partners कौन है और उनके नाम क्या है व हमारे पास महीं है इसलिए मैंने इसे select कर लिया select करने के बाद आपको get the pick इस button पर click करना है जैसे आप इस button पर click करेंगे तो आपको टैली एक message box display करेगा thanks for applying और आपके system में एक setup download हो जाएगा चुकि मैंने पहले से ही setup download कर रखा है इसलिए मैंने यहाँ पर download नहीं किया otherwise आप open करेंगे तो आपको टैली का serial number और activation key दोनों यहाँ पर मिल जाएंगी जिसे आपको अपने टैली software को activate करते समय यूज करना है दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ से serial number copy कर लिजिए अब हमें अपने टैली software को open करना है यहाँ आपको सबसे पहले activate your license ऐसा option दिखाई दे है इस option पर आपको click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे टैली आपसे restart होने के लिए permission पुछेगा आप याज कर लिजेगा टैली फिर से restart होगा restart होते ही टैली आपसे serial number पुछेगा जो हमने अपने mail में से copy किया था वो यहाँ हमें टैली में प्रेस्ट करना है प्रेस्ट और टैली में जाते हुए आपको वो paste करनी है control alter V के साथ दोस्तों इसी तरह से अब यहाँ पर आपको administrator email id डालना है यह वोई email id है जो भी हमने use किया था activation key को receive करने के लिए इसी तरह से दोस्तों आपको फिर से confirm administrator email id फिर से उसी email id को लिखते हुए उसे confirm करना है सारी information input करने के बाद जैसे ही आप enterprise करेंगे एक message आपके screen पर display होगा thank you we have received your license activation request unlock your license using the unlock key send to your email id दोस्तों जो email id हमने दिया था उस email id पर अब unlock key हमें मिलने वाली है जिससे हमारा license unlock होगा यहाँ आप जैसे enterprise करेंगे आपको telly फिर से एक message box display करेगा जिसमें आपको unlock key input करनी होगी दोस्तों यह unlock key फिर से आपको अपनी email id पर मिलेगी इस mail में आप unlock key को copy कर दीजेगा और copy करने के बाद आपको अपने tally में फिर से जाना है और वहाँ आप इसे paste कर दीजेगा अब आप जैसे enterprise करेंगे tally फिर से आपको message display करेगा congratulations your license is now activate दोस्तों अब आप license वर्जन में क खरीच सकते हैं otherwise फिर से आपका tally का software education version में convert हो जाएगा दोस्तों मुझे आशा है उमीद है कि education version में जितने भी problems आती है date change नहीं होती है कई option काम नहीं करते हैं उन सभी को एक बार आप license वर्जन में practice करके दूर कर सकते हैं और हाँ दोस्तों यदि आप step by step tally gst course के video tutorial देखना चाहते हैं तो वो आप अब हमारी android ape के माध्यम से भी देख पाएंगे आप अपने google play store पर tally gst course इस तरह से type करेंगे search करेंगे तो आपको carrier planet की android ape दिखाई देगी उसे आप अपने mobile phone में install कर सकते हैं और step by step पूरे course को सीख सकते हैं जिदि आज का हमारा वीडियो आपको फसंद आया हो उपयोगी लगा हो ज्यान वर्दक लगा हो तो आप इसे जरूर लाइक करें शेर करें और कमेंट करें आ करेंट करेंट